कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर जिला प्रशासन हाई अलर्ट पर है। बाहरी राज्यों से आने वाले लोगों पर बंदिशें लगा दी गई हैं। शिक्षण संस्थान बंद कर दिए गए हैं। मंदिरों में प्रसाद न चढ़ाया जाए, इसके लिए आवश्यक निर्देश जारी किए जा चुके हैं। लेकिन सोलन में इन आदेशों की अनुपालना प्रभावी रूप से होती दिखाई नहीं दी गई, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण अष्टमी के दिन मंदिरों में देखने को मिला, जहाँ भक्त सुबह से ही मंदिरों में आना शुरू हो गए थे। हालाँकि मंदिरों में प्रसाद ले जाना मना था, लेकिन फिर भी लोग प्रसाद ले जाते दिखाई दिए। मंदिरों के द्वार पर ही महिलाओं की भारी भीड़ दिखाई दी, जो सभी बगैर मास्क के थीं, जो हर आने जाने वाले के समीप आकर उनसे पैसे और प्रसाद ले रही थीं, जिसकी वजह से लोग बेहद खौफ में दिखे। अधिक जानकारी देते हुए दुकानदार ने कहा कि आजकल कोरोना बेहद खतरनाक हो गया है, लेकिन मंदिरों में कुछ महिलाएँ बाहरी राज्यों से आई हुई हैं, जो सभी बिना मास्क के हैं और जो समूहों में जाकर लोगों से पैसे और प्रसाद ले रही हैं। वह मंदिर में आने वाले लोगों को एकदम घेर लेती हैं, जिसकी वजह से कोरोना संक्रमण फैल सकता है। उन्होंने कहा कि इन महिलाओं की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, इसलिए प्रशासन को चाहिए कि वह इस बारे में सोचें और सभी को सुरक्षा प्रदान करें।
देता हूँ। मेरा नाम विकास हो रहा है। मैं शूलिनी माता मंदिर के गेट पे हमारी शॉप है। प्रशासन ने इस बार बड़े कुछ अच्छे कदम उठाए कि मंदिर में प्रसाद ना चढ़ाया जाए, सैनिटाइज़र वगैरह यूज़ करे जाए, मास्क वगैरह लगाए जाएँ। बहुत अच्छा कार्य था, पर सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे ये रही है जो भीख मांगने वालों की संख्या यहाँ पे सौ से डेढ़ सौ के करीब थी, जिससे लोग बड़े परेशान हुए, लोगों के साथ चिपक जाते हैं, गंदगी यहाँ फैलाते हैं बहुत ज़्यादा। इसको ज़रूर देखना चाहिए प्रशासन को। पहले नवरात्रि से लेके आज अष्टमी तक यही हाल यहाँ पे बना रहा। इससे समस्या ये है कि एक तो कोरोना काल चल रहा है इस टाइम, बीमारी अपना घातक रूप ले चुकी है और इससे ऐसा ना हो कि एक बहुत बड़ा संकट खड़ा हो जाए, जिससे इससे संक्रमण का बहुत ज़्यादा खतरा है। ये लोग लोगों के साथ चिपक जाते हैं, वो गंदगी इतनी फैला रहे हैं, इसको प्रशासन को देखना चाहिए और हर बार देखना चाहिए। हर, हर बार की ये बहुत बड़ी समस्या है।
ये लोग आए कहाँ से?
इनका कुछ अता पता नहीं है। जब आए थे ये पहले दिन तो इनकी संख्या 20-25 थी, फिर 50 हुई, आज ये 100 से ऊपर की संख्या थी इनकी।